SUCCESS PLATFORM channel में सभी का स्वागत है। Delhi police constable computer set number 19 second shift आठ बारह दो हज़ार बीस के आपके 10 क्वेश्चन जो पूछे गए हैं, इन्हें हम प्रैक्टिकली और थ्योरेटिकली दोनों टाइप से सोल्व करेंगे। बच्चों, हमारा टारगेट है कंप्यूटर में 10 में से 10 नंबर लेकर आना। ये तभी संभव हो पाएगा जब आप एक टॉपिक को कंप्लीट कवर करोगे। जैसे इस क्वेश्चन में आपका इटैलिक वाला क्वेश्चन आया था, इटैलिक विकल्प वाला। नेक्स्ट एग्जाम में जो आपकी शिफ्ट होगी उसमें underline, italic, bold, font size, increase font size, decrease font size, कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है। एक नंबर ना इस वाले डायग्राम से आपका प्रत्येक शिफ्ट में पक्का है, बस चेंज कर करके पूछेगा आपसे। क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका फर्स्ट, एमएस वर्ड में टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के संदर्भ में इटैलिक विकल्प निम्न में से किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? अब सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो इटैलिक होता है ना, एक फॉन्ट स्टाइल होता है जो अक्षरों को ना समान रूप से दाईं ओर तिरछा करके लिखता है, दाईं ओर तिरछा करके लिखता है। और ये कहाँ से होता है आपका, जो ये आई है ना, ये आई, ये देखो तिरछा करके लिखा हुआ, ये आपका इटैलिक स्टाइल है, इटैलिक विकल्प है आपका। इतना पता सभी को होना चाहिए। जबकि इसकी जो शॉर्ट शॉर्टकट की होती है वो क्या होती है, कंट्रोल प्लस आई। शॉर्टकट की होती है इटैलिक की कंट्रोल प्लस आई, इतना आपको पता होना चाहिए। यदि हम बोल्ड की बात करेंगे, बोल्ड ये आपका ये होता है control plus bold, underline control plus U, ये आपका सेंटर यहाँ होता है। जब किसी पेज को जो आप लिख रहे हो सेंटर में करने के लिए यहाँ पर क्लिक कर दो डायरेक्ट, या शॉर्टकट की का यूज कर लो। टेक्स्ट हाईलाइट कलर, यदि आप कुछ भी टेक्स्ट, टेक्स्ट कर रहे हो, मतलब लिख रहे हो, उसे हाईलाइट करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करो, जो भी आपने लिखा होगा वो हाईलाइट हो जाएगा। इसके बाद आपका फॉन्ट कलर यहाँ से चेंज होगा, ठीक है जी। डिक्रीज इंटेंट आपका ये रहा साइड में, सबसे पहले पूछा जा सकता है किस साइड होता है, राइट साइड बिल्कुल लास्ट में होता है आपका। इंक्रीज फॉन्ट साइज कहाँ से होगा आपका, ये रहा 11 लिखा हुआ। इससे प्रत्येक शिफ्ट में आपका क्वेश्चन बनना ही बनना है कि जो आपका डिफॉल्ट रूप से होता है फॉन्ट साइज वो कितना होता है, वो आपका 11 होता है। इससे जो नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकता है आपका फॉन्ट साइज से कि मिनिमम कितना होता है, मिनिमम आपका 8 होता है, डिफॉल्ट रूप से 11 होता है, और मैक्सिमम कितना होता है, मैक्सिमम आपका 72 होता है। लास्ट आपके previous year, last previous year में जो आपका 72 फॉन्ट साइज होता है, ये इसमें पूछा बताइए कितना उसका होता है, ये टोटल 1 इंच का होता है। कितना होता है, 1 इंच का। एक बार आपसे 36 का पूछा हुआ, 36 फॉन्ट साइज कितना होगा, जब 72 1 इंच का होता है तो 36 कितने का होगा, इसका हाफ होगा, या 1 इंच का हाफ कितना होता है, हाफ इंच, 0.5 इंच या 1/2 इंच। ये क्वेश्चन बार बार पूछा हुआ है। एक क्वेश्चन पूछा था छत्तीस छत्तीस फॉन्ट साइज आपका कितने इस, इसके बराबर होगा इंच के, 36 हो गया। यदि मैं नेक्स्ट सीरीज में आपसे पूछने लगूं 18, आपको जब पता है 72 फॉन्ट साइज 1 इंच हुए, 36 कितना हुआ, आधा इंच हुआ, वो 18 उसका भी आधा है तो 0.25 इंच ये आपका हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं बिल्कुल नॉर्मली, इतना आपको पता होना जरूरी है। यदि हम यहाँ पे फोन फोन चेंज करना चाहते हैं, ये आपका बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन के जस्ट ऊपरली साइड आता है, ठीक है जी। Next question, question number 2, question number 2 में क्या पूछा है, डायग्राम के साथ समझाऊँगा मैं आपको। निम्नलिखित में से कौन सा फंक्शन एमएस एमएस एक्सेल में वर्तमान दिनांक और समय दिखाता है। भाई आपका जब भी कुछ आप वर्क करते हो डेट एंड टाइम शो करता है। जैसे आप आप एडमिट कार्ड भी निकलवा लेते हो, ऐसा होता है उसमें डेट एंड टाइम शो कर देता है, चेंज करके करता है। अगर आपने ग्यारह बजकर पचास मिनट पर रात को एडमिट कार्ड निकलवाया, वहां पे डेट एंड टाइम शो हो जाती है, उसी टाइप से ये शो करता है। ये किसके किसके अंतर्गत करता है आपसे ये पूछा हुआ, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नौ के, नौ के अंतर्गत करता है। जैसे कि फॉर्मूला होता है, ये नौ क्या होता है आपका एक फॉर्मूला होता है। एक्सेल में ना नौ फंक्शन है ना, जो एक फॉर्मूला होता है जो वर्तमान दिनांक और समय को प्रदर्शित करता है। जब भी कब आप, आप कोई किसी बुकलेट पर कार्य करते हो या किसी, किसी फाइल पर काम कर रहे हो, ठीक है, उसमें कोई चेंज किया आपने और जो चेंज करने के बाद स्वचालित है ना अपने आप ही ऑटोमेटिक जो नई डेट एंड टाइम उसमें शो करने लगता है। यदि मैं बात करता हूँ मैनुअली से रिफ्रेश करने के लिए एफ नाइन शॉर्टकट की आप यूज कर सकते हो। इतना आपको इसके बारे में पता होना बहुत जरूरी है। Next question, question number third, MS Excel में एक सेल में डेटा कट करने के लिए निम्नलिखित में किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका हो जाएगा कंट्रोल प्लस एक्स। यदि आपको कोई डाटा या कोई लाइन कट करनी है तो control plus, control plus X का यूज कीजिए, वो आपकी क्या हो जाएगी, शॉर्टकट की हो जाएगी किसकी, डेटा को कट करने के लिए। ठीक है जी। अब इसमें आपके तीन ऑप्शन और दिए हुए हैं, इनका भी आपको पता होना चाहिए कि कौन से का यूज क्या होता है। कंट्रोल प्लस जेड, फिर ब्लैंक ले लेते हैं। कंट्रोल प्लस जेड होता है आप, जेड होता है आपका स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट में किए गए किसी भी बदलाव को वापस दोबारा लेकर आने के लिए। ठीक है जी। स्प्रेडशीट में कोई भी बदलाव हो गया, मान लिया आपने कोई चीज डिलीट की, कंट्रोल प्लस जेड दो और वो वापसी आ जाएगी। ठीक है जी। कंट्रोल प्लस सी किस लिए यूज होता है, जब भी ना कोई आप सेल को हाईलाइट किया जाता है ना, तो इसमें क्लिप बोर्ड पर ये कॉपी करता है। क्या करता है, कॉपी करता है। कंट्रोल प्लस सी डायरेक्ट पूछ लेगा, आपको कॉपी पता है लेकिन आपको लैंग्वेज में ऐसी फंसाएगा एग्जामिनर। क्या दे सकता है क्वेश्चन, जब कोई सेल हाईलाइट किया जाता है तो उसकी सामग्री को क्लिप बोर्ड पर कॉपी करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज करते हैं। आप ये सोचो कि कॉपी करने के लिए तो सी था, लेकिन वो लाइन ही ऐसी लिख देगा जिससे कि बच्चा कंफ्यूजन में पड़ जाए। इसके बाद देखो control plus V, control plus की वी क्यों यूज किया जाता है, क्लिप बोर्ड पर जो भी आपका प्रेजेंट होगा उसे पेस्ट करने के लिए। मान लिया आपने यहाँ से कॉपी किया डाटा, ये आपके क्लिप बोर्ड पर आ गया, इसे पेस्ट करने के लिए क्या होता है, कंट्रोल प्लस we. ये आपके क्लिप बोर्ड पर तब तक सेव रहेगा जब तक आप नेक्स्ट कोई डाटा या कोई कंटेंट आप या कोई टेक्स्ट कॉपी नहीं कर लो। Next question, question number four, MS Word में किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने से पहले पेज को देखने या समायोजित करने के लिए निम्नलिखित में से किस विकल्प का उपयोग किया जाता है। आप वर्क कर रहे हो, वर्क करने के बाद आपका पेज कंप्लीट होगा जो आपको लिखना था या आपको जो प्रिंट आउट करना था। आप प्रिंट आउट करने से पहले उसे देख सकते हो कि कैसा लिखा गया है, कहां पर गलती, मतलब किस साइड कितना लिखा गया, किस साइड कितना छूट रहा है। ये ऑप्शन कहां आता है, क्वेश्चन ये पूछा हुआ है। इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा option number third, print preview. आपका प्रिंट प्रीव्यू कहां पर आते हैं, जैसे ही आप प्रिंट मेन्यू में जाके फ़ाइल खोलोगे, ये आएगा यहाँ पर प्रिंट से, ये आपका पेज सेटअप के बाद प्रिंट प्रीव्यू आएगा। फिर काफी सारे ऑप्शन खुल के आएँगे कि भाई प्रिंट आप हॉरिजॉन्टल करना चाह, चाहते हो, वर्टिकल करना चाहते हो, पेज सेटअप आएँगे वन टू थ्री फोर, ऐसा काफी सारे इसमें आगे ऑप्शन आते हैं। जब नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके पेपर में या नेक्स्ट सेट में कोई क्वेश्चन आएगा, मैं आपको कंप्लीट प्रिंट वाला सेटअप बता दूँगा। Next question, question number five, MS Word में निम्न में से किस विकल्प का प्रयोग चयनित टेक्स्ट या पैराग्राफ के पीछे के बैकग्राउंड को कलर करने के लिए किया जाता है? क्वेश्चन नंबर पाँच इंपोर्टेंट है आपका। ये होता है आपका क्या होता है, शेडिंग आपका होता है। माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ना जो सिलेक्टेड आपका टेक्स्ट होगा या आपका पैराग्राफ होगा, उसके पेजों के जो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, आपका शेडिंग का किया जाता है। देखो जैसे कि शेडिंग पूछ लिया बैकग्राउंड के लिए, आपसे वाटर मार्क, वाटर मार्क पूछ सकता है, पेज कलर के बारे में पूछ सकता है, पेज बॉर्डर कहाँ से लगता है इसके बारे में पूछ सकता है। ये सारे यदि शेडिंग ऑप्शन में नहीं आया आपका तो ये पेज बैकग्राउंड वाला ऑप्शन आएगा आपका, पेज लेआउट के अंतर्गत आता है। Next question, question number six, MS Word 2007 में पहले से मौजूद डॉक्यूमेंट को खोलने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका असत्य है? आपसे पूछना चाह रहा है कि कौन सा सत्य है। ऑप्शन नंबर ए, मौजूदा वर्ड डॉक्यूमेंट खोलने के लिए शॉर्टकट कुंजी जो आपकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एम होती है। नंबर दो, ऑफिस बटन ओपन पर क्लिक करें। नंबर तीन, मौजूदा वर्ड डॉक्यूमेंट खोलने के लिए शॉर्टकट जो आपकी की होती है कंट्रोल प्लस ओ होती है, ये आपका बिल्कुल सही है। नंबर चार, ओपन पर, ओपन पर क्लिक करने के बाद खुली विंडो में फाइल पर डबल क्लिक करें, ये भी आपकी बात बिल्कुल सही है। अब देखते हैं गलत क्या है, ये भी आपका सही है, ओपन बिल्कुल सही है, ऑफिस बटन बिल्कुल आपका ओपन पर क्लिक करें बिल्कुल सही है, ये आपका गलत हो जाएगा। मौजूदा वर्ड डॉक्यूमेंट खोलने के लिए शॉर्टकट जो की होती है आपकी कंट्रोल प्लस एम नहीं होती, कंट्रोल प्लस क्या होती है, ओ होती है। अब आपको पता होना चाहिए जब इसने शॉर्टकट की दे दी इंपॉर्टेंट है, कंट्रोल प्लस एम यूज क्यों की जाती है और मतलब यह किस लिए की जाती है, कंट्रोल प्लस आपकी एम। जो आपकी कंट्रोल प्लस एम होती है ना, जब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ना अन्य वर्ड प्रोसेस प्रोग्राम चला होता है, कंट्रोल प्लस एम की दबाते हैं ना हम, तो है ना जो आपका पैराग्राफ वो इंटेंट हो जाता है। पैराग्राफ, पैराग्राफ इंटेंट करने के लिए, पैराग्राफ इंटेंट करने के लिए इस की का यूज किया जाता है। यदि है ना कंट्रोल प्लस एम को एक से अधिक बार क्लिक कर देंगे हम उस पर, ठीक है जी, क्या होगा, तो वो ना हर बार शॉर्टकट की के रूप में उपयोग होगा, मतलब यूज होगा और इंटेंट करने लगेगा। इंपॉर्टेंट था आपका, ये पता होना आपको जरूरी है। Next question, question number seven, electronics mail internet पर निम्नलिखित सेवाओं में से किस सेवा से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर सात का आपका राइट आंसर हो जाएगा संचार सेवा, जिसे बोलते हैं कम्युनिकेशन सर्विस। इसमें वर्ल्ड वाइड वेब जो होता है ये डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म होती है, जिसकी जो जिसके फाउंडर थे Tim Berners Lee. Next question, question number आपका आठ। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एमएस एक्सेल में वर्तमान चयन या एक्टिव सेल का एड्रेस दर्शाता है? देखो जी, आपके सामने जो एमएस एक्सेल है ना, इसका जो होम पेज है कहाँ पर क्या प्रोग्राम होता है, कहाँ पर कौन सा ऑप्शन आता है, इससे आपके दो क्वेश्चन फिक्स है। आपका एग्जाम आगामी जब स्टार्ट होंगे एग्जाम, कोई सी आपकी शिफ्ट में हो, दो नंबर फिक्स है जी। ऐसी आपका फुल फॉर्म से एक नंबर आपका फिक्स है, फॉर्मूले वाले क्वेश्चन से आपका एक नंबर फिक्स है, शॉर्ट फॉर्म वाले से एक नंबर आपका फिक्स है। लेकिन आपको ना वो बहुत अच्छी तरीके से कंप्लीट करना पड़ेगा कि कुछ भी क्वेश्चन पूछ ले हमारा गलत ना हो। मेरी अगर आप मेरी बात मानोगे तो एक काम करना, जैसे कि आपका एम एस एक्सेल है, एक नोटबुक लेना, एम एस एक्सेल उसमें हेडिंग डालना, जितने भी अभी तक मैं अट्ठारह सेट करा चुका हूँ अभी तक delhipolice कांस्टेबल के प्रीवियस ईयर वाले, ऐसे ही आपको समझा समझा के और थ्योरेटिकल दोनों टाइप से करा रहा हूँ मैं। एम एस एक्सेल हेडिंग डालने के बाद जितने क्वेश्चन एम एस एक्सेल के आए हुए हैं उन्हें नोट डाउन एक जगह कर लेना, ठीक है। दो पेज छोड़ के एम एस वर्ड, फिर एक पेज छोड़ के शॉर्ट फॉर्म, एक पेज छोड़ के जो आपका टॉपिक है फॉर्मूले वाला वो, ऐसे करोगे आप लगभग आपके मैं थर्टी एट सेट तो कराऊंगा एक delhipolice कांस्टेबल वाले जो लगातार कराऊंगा, एक सेट आपका मैं नौ बजे सुबह को अपलोड करता हूं। इसके बाद हेड कांस्टेबल वाला जो सीरीज है वो स्टार्ट कर देंगे। उससे पहले दो हज़ार सत्रह में जो एग्जाम हुए थे वो समझ वो स्टार्ट कर देंगे। कहने का तात्पर्य मेरा ये है चौदह तारीख तक मैं कंटिन्यू आपके सेट लेकर आऊंगा। आप लास्ट जिस बच्चे को कंप्यूटर में थोड़ी प्रॉब्लम होती है लास्ट उसके अट्ठारह सेट देख लेना आप। आप अगर अट्ठारह सेट अच्छे से देख लोगे ना, सिर्फ एक बार अच्छे से देख लोगे, आप खुद आंसर बताना चालू कर दोगे कि किस ऑप्शन से क्या होता है और कौन सा ऑप्शन कहां पर शो होता है। एक बार देखिएगा जरूर। चलो इसका आंसर देते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। आठ में क्या था, एम एस एक्सेल में वर्तमान चयन को या एक्टिव सेल का एड्रेस क्या, मतलब कहां पर आपका ये शो होता है। इसका आपका राइट आंसर है नेम बॉक्स। क्या नाम राइट आंसर है नेम बॉक्स। साथ के साथ मैं आपके सा, सामने डायग्राम ऐसा लेकर आया हूं, जो क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल आपका सिटिंग डायग्राम होगा। अब डायरेक्ट नेम बॉक्स कहां से होता है ये रहा। आपसे किसी भी एग्जाम में नेम बॉक्स से क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि जो आपका नेम बॉक्स होना, होता है ना एक्सेल में नेम बॉक्स फॉर्मूला बार के बाईं ओर होता है, दाईं ओर होता है, ऊपर होता है या नीचे होता है। अब आपको ये भी पता होना चाहिए फॉर्मूला बार कहां पर है, ये रहा जो ये व्हाइट वाला है ना जो इसमें हम फॉर्मूला यूज करते हैं, ये आपका फॉर्मूला बार है। इसके किस साइड है ये फॉर्मूला बार के, ये देखो कहां पर है नेम बॉक्स, ये रहा। फॉर्मूला बार के किस साइड है, सीधे बाईं ओर है। किस साइड है, बाईं ओर है नेम बॉक्स फॉर्मूला बार के। इतना आपको पता चला। ये है ना इनपुट बॉक्स को ना, इनपुट बॉक्स को शो करता है, मतलब आप जब भी कुछ इनपुट डालोगे आपके नेम बॉक्स में क्या करेगा, शो करेंगे। एक ये एक्टिव सेल का भी एड्रेस प्रदर्शित करता है, इतना आपको पता होना चाहिए। अब जो एक्स्ट्रा फैक्ट से क्वेश्चन बन सकते हैं उन्हें एक बार देखते हैं। जो सबसे ऊपरली जो लेयर होती है, पट्टी बोल दो साधारण भाषा में, यदि आपको नहीं पता है ये वाली, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं टाइटल बार। टाइटल बार के जस्ट नीचे क्या होता है आपका मेन्यू बार। मेन्यू बार के जस्ट नीचे क्या होता है standard tool bar. Formatting tool bar just आपका नेम बॉक्स से ऊपरली साइड होते हैं। ये आपकी क्या होती है रो, और ये आपके क्या होते हैं कॉलम, ठीक है। मैक्सिमम कितने कॉलम हो सकते हैं कमेंट बॉक्स में इसका आप आंसर दो, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। आपके सामने ये दिखा रहे हैं वर्कशीट, वर्कशीट लगातार पूछा हुआ है वर्कशीट से क्वेश्चन। डिफॉल्ट रूप से कितनी वर्कशीट शो होती है? तीन। सीट नंबर एक, seat number two, seat, seat number आपकी थ्री। लगा लास्ट जो मैं पेपर सोल्व कर रहा था उसमें जो आपका सीट वाला क्वेश्चन था उसमें पूछा होता कि जो आपकी एम एस एक्सेल में जो सीट होती है डिफॉल्ट रूप से किस नाम से सेव होती है, किस नाम से सो रही, सेव हो रही है। देखो ये सीट के नाम से सेव हो रही है। इसके बाद आप चेंज करना चाहते हो तो आप अपने अकॉर्डिंग इन्हें चेंज कर सकते हो। सबसे पहले क्या आता है आपका file, edit, view, insert, formatting, tool, date, window, help. इसमें पूछा जा सकता है आपसे जो मेन्यू बार होती है उसमें निम्न में से कौन सा विकल्प शो नहीं होता है। जो ये आपका कोई विंडो यदि ओपन है उसे क्लोज करने के लिए किस साइड क्लोज का ऑप्शन आता है, ये आपका होता है टॉप राइट, ये होता है आपका टॉप लेफ्ट, ये होता है आपका बॉटम लेफ्ट, ये होता है आपका बॉटम राइट। जो आप क्लोज करते हो किसी प्रोग्राम को या विंडो को तो टॉप राइट पर क्लिक करते हो, जस्ट उसके बराबर में क्या होता है मैक्सिमाइज, और इसकी जस्ट बराबर में क्या होता है आपका मिनिमाइज। हेल्प बॉक्स कहाँ से होता है, ये आपका मिनिमाइज बटन से नीचे साइड होता है, जहां जूम वाला ऑप्शन आता है उससे जस्ट ऊपर। जो आपकी ये स्लाइड है, मान लिया सपोज करो आप यहाँ सिक्स पेज पर हो, आपको जाना है फिफ्टी पेज पर जाना है पचास पेज पे, तो क्या करोगे आप वर्टिकल, वर्टिकल टूल बार का आप प्रयोग करोगे, ठीक है जी, वर्टिकल वाला करोगे। यदि आपका पेज इतना बड़ा है, फिलहाल स्क्रीन पर इतना शो हो रहा है, तब ये आपको इस वाली साइड का ये पेज देखना है, ठीक है। तब आप क्या करोगे, ये वाली सीट देखनी है, तो आप हॉरिजॉन्टल टूल बार का यूज करोगे जो आपका नीचे। Next question, question number nine, email ad, email header में पाई जाने वाली एक फील्ड बीसीसी, एक बीसीसी की फुल फॉर्म पूछी जाती है, एक बीसी की पूछी जाती है, का पूर्ण रूप निम्नलिखित में से क्या, निम्नलिखित में से कौन सा होगा। ये आपको आंसर पता होता है, लेकिन जल्दबाजी में कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, इसका आंसर गलत लगा देते हैं, पता होता है सही लेकिन क्लिक हो जाता है गलत। इसे ध्यान से लगाना है आपको। ब्लाइंड कार्बन कॉपी आपको याद है, पहले सबसे पहले देखेंगे ब्लाइंड कार्बन कॉपी, थोड़ा टाइम देना है, पांच से छह सेकंड अच्छी तरीके से पढ़ना है, तब आंसर इसका लगाना है। जल्दबाजी में क्या होता है, बेसिक कार्बन कॉपी भी ब्लाइंड जैसा पढ़ा जाता है, टिक लगा के आगे निकल लेते हैं, बाद में आंसर की चेक करने के समय पता चलता है कि वो आपकी गलत हो गई है, ठीक है। इतना आपको पता होना जरूरी है इसका। और बीसी की होती है आपकी ब्लाइंड कॉपी, ठीक है जी। Next question, question number ten, निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट पर दिखाई देने वाला प्रत्येक वेब पेज में जुड़े विशिष्ट एड्रेस को संदर्भित, संदर्भित करता है? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यूआरएल की फुल फॉर्म पूछी जाती है। यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है? यूनिफॉर्म क्या होती है आपकी? Uniform resource locator. Direct site पर पहुंचाता है ये, जब भी आप कोई सी साइट ओपन करना चाहते हो यूआरएल का ही तो यूज होता है, डायरेक्ट उस साइट पे होम पेज पे पहुंचाता है। एचटीटीपी की फुल फॉर्म क्या आती है? Hyper text transfer protocol. W W W W W की फुल फॉर्म क्या आती है? World wide web. FTP की फुल फॉर्म जो होती है उसे कमेंट बॉक्स में आप आंसर दें। आप ये सभी के सभी कंप्लीट सेट करते चलना, ठीक है, और आपका कॉन्फिडेंस इतना बिल्डअप होगा कंप्यूटर में, दस में से दस नंबर लाने का आपका कॉन्फिडेंस बिल्कुल एकदम आएगा कंप्लीट। यदि आपको क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.